नमस्कार, मैं हूं अतुल सिंघल। स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम Namo Impact में। दोस्तों, विपक्षी गठबंधन की बैठक हुई है जो I N D I A है उसकी, और एक जो नया इसमें डेवलपमेंट हुआ है वो ये कि मल्लिकार्जुन खड़गे जो कांग्रेस के अध्यक्ष हैं, उनके नाम को प्रधानमंत्री के तौर पर आगे लाने की बात कही गई है। mamtabanerjee ने प्रस्ताव रखा, arvindkejriwal ने उसका समर्थन किया है। हमारे साथ हैं डॉक्टर नंदकिशोर गर्ग, हमारे पैनलिस्ट। डॉक्टर साहब, किस तरीके से आप देखते हैं खड़गे जी के नाम को आगे लाया गया है अनपेक्षित तरीके से?
नहीं, अनपेक्षित नहीं है, वो कांग्रेस के अध्यक्ष हैं तो सबसे बड़ी पार्टी है। सीट शेयरिंग का कोई भी फार्मूला बनाते हैं तो आधी सीट तो कांग्रेस को घुमा फिरा को देने को सब तैयार हैं। और आज वो अध्यक्ष हैं, फिर एक दलित फेस भी हैं, दक्षिण भारतीय भी हैं, और हिंदी अच्छी बोलते हैं, ड्रेस भी ट्रेडिशनल जो कांग्रेसियों की होनी चाहिए वैसी है। तो मैं अन-, अनपेक्षित नहीं मानता।
नहीं, आपकी टिप्पणी में थोड़ा सा मुझे लगता है कि कुछ राज छुपा है, क्योंकि nitishkumar का नाम चल रहा था, mamtabanerjee का नाम चल रहा था, और इसके अलावा जो है खुद राहुल गांधी भी एस्पायरेंट हैं कि उनको प्रधानमंत्री के तौर पर प्रोजेक्ट किया जाए। तो कई सारे नाम थे विपक्ष के अंदर। ऐसे में
प्रियंका भी हैं, प्रमोद कृष्णन जी जिसके लिए ल-, लगे हुए हैं आचार्य जी, तो प्रियंका को वो कहते हैं राहुल से बेटर है।
जी,
तो ये दो तीन महीने तो इसी चीज़ में टाइम इनका निकालेंगे कि कौन हो कौन हो, क्योंकि अल्टीमेटली कौन सीट कहाँ देगा। ममता कह रही है मैं कांग्रेस को दो दे सकती हूँ बंगाल में और मार्क्सिस्ट को एक भी नहीं दूंगी। अखिलेश कह रहा है यूपी में मैं नहीं दूंगा। केजरीवाल कह रहे पंजाब की तो तेरह प्लस चंडीगढ़, हम चौदह की चौदह हम लड़ेंगे। तो उसके बावजूद भी आप पत्रकार ये सोच रहे हैं कुछ हो जाएगा, तो मोदी जी को तो इन ऐसे ऐसे मित्र हैं उनके, ये उनको कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वो अपना कल क्या बोले हैं,
नहीं, लेकिन जो आपने अभी सीट शेयरिंग की बात की और आपने कहा कि पचास फीसदी देने को तैयार है विपक्ष का गठबंधन, तो पचास परसेंट कैसे हो जाएगा अगर अलग-अलग राज्यों में कोई भी स्थानीय दल उनको सीट शेयरिंग में शामिल नहीं होता तो?
वही तो देना एक सौ नब्बे सीटों पर जहाँ बीजेपी से डायरेक्ट टक्कर में है कांग्रेस, क्या जहाँ वो सेकंड आए थे या जहाँ फर्स्ट आए थे, उन सीटों को देने को तैयार हैं। तो कांग्रेस ही एक सौ नब्बे में हमारे सामने लड़के क्या लेंगे बेचारे। और क्षेत्रीय दलों का तो खेल बड़ा स्पष्ट है कि कांग्रेस मजबूत ना हो, तीन जगह हारने से सबसे ज़्यादा खुश कौन हुआ? अंदर से खुश हो बताएंगे नहीं ना। ये सारी पार्टियां खुश हुई हैं जो कांग्रेस की तीन दल तीन स्टेट हारने से, कि इनको लग रहा था अगर कर्नाटक की तरह अगर ये जीत जाएं और हैदराबाद के बाद तो ये छा जाएंगे कांग्रेस। सबका एग्जिस्टेंस विरोधाभास पर टिका हुआ है। और आज की तारीख में कोई भी मेन स्ट्रीम पार्टी के बिना सेंटर मजबूत नहीं होता। बीजेपी और कांग्रेस का रहना आवश्यक है, देश के लोकतंत्र के लिए कांग्रेस का मजबूत होना भी आवश्यक है, पर कांग्रेस मजबूत जब होगी जब क्षेत्रीय दल समाप्ति की ओर बढ़े।
लेकिन मल्लिकार्जुन खड़गे का नाम आगे लाने के पीछे क्या राजनीति देखते हैं आप?
कुछ नहीं, आखिरी गठबंधन नहीं है, ये एक ऐसा जोड़ तोड़ की कोशिश है जो चलती रहेगी, अप्रैल तक भी चलेगी, मई तक भी चलेगी। फिर अंत में क्या कहें, कोई बात नहीं, लड़ लेते हैं आपस में, जब हो जाएंगे चुनाव के बाद तो फिर अपना नेता चुन लेंगे किसी को। क्योंकि इससे पहले कोई भी तो एक्सपेरिमेंट नहीं हुआ। चरण सिंह जी, मुरारजी भाई कितनी अच्छी तरह जीत के आए थे, दोनों लड़ मरे, और चरण सिंह अल्टीमेटली आप भी बाहर हो गए। चंद्रशेखर वीपी सिंह के पर्सनल गरज से दोनों ही खत्म हो गए, दोनों ही क्षेत्रीय पार्टी के रूप में आई थी। देवगौड़ा और इंद्र गुजराल को सीताराम केसरी ने नहीं टिकने दिया था। तो आज तक कौन सा अटल जी के अलावा कोई कोलिशन सफल नहीं हुआ, क्योंकि अटल जी का जो दिल था, जो हृदय था, कितना विशाल था, सबको साथ लेके चलने की क्षमता। और एक वोट से भी हार गए तो कोई गिला नहीं की।
तो कहने का विषय ये है, कहने का मतलब ये है कि आप ये कहना चाहते हैं कि इस मुद्दे को ज़्यादा गंभीरता से लेने की आवश्यकता नहीं है।
बिल्कुल मैं कह रहा हूँ कोई आवश्यकता ही नहीं है। सब अपने अपने स्वार्थ के लिए, मोदी जी से बचने के लिए। केजरीवाल को अब कल की चिंता सता रही है, 21 तारीख को बुलाए हुए, और केजरीवाल अंदर तो पार्टी जीरो, क्यों दूसरा तो नेता थे अच्छे अच्छे, सबको लात मार मार के भगाया ना। बढ़िया से बढ़िया आदमी थे, एक से एक, कुमार विश्वास से लेकर आशुतोष से लेकर और प्रशांत भूषण, वो जो एक यादव जी थे, कहाँ गए सब? इसने किसी को नहीं टिकने दिया, क्यों डिक्टेटर है। अल्टीमेटली हर आदमी अपनी पॉकेट चाहता है। अखिलेश यादव को अपने चाचा से भी लड़ने में कोई दिक्कत नहीं आई, क्योंकि मेरा परिवार, मेरी पत्नी रहे, और मेरी पत्नी बेशक वो नॉन यादव हो। अभी लालू के लड़के ने शादी की तो वो तो ईसाई है, शादी तो करेंगे अपनी मर्जी की, वोट लेंगे सभी जातियों के आधार पर। ये नहीं चलने वाला। आज मोदी जी ने एक नए वर्ग खड़े कर दिए।
एक, एक सवाल और, इस पे भी हम लोग आपसे विस्तार से चर्चा करेंगे अगले एपिसोड में। पार्लियामेंट के अंदर बड़ा ड्रामा देखने को मिल रहा है, हर बार होता है, लेकिन अभी जो है, अ, सभापति का मिमिक्री की mamtabanerjee के एक सांसद ने और राहुल गांधी ने उनका वीडियो तैयार किया।
अब क्या एक्सपेक्टेड जो आज आप फिल्मी हीरो हीरोइन लाएंगे, दूसरे लाएंगे। अब कल्याण बनर्जी मिमिक्री करके क्या सिद्ध करना चाह रहा है? केवल सभापति नहीं, वो उपराष्ट्रपति हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट हैं। इन पोस्टों का जो अंसारी जी थे, इस पोस्ट पे रहने के कारण कोई एक्शन सरकार नहीं ले पाई, क्योंकि उस पोस्ट का ध्यान रखना पड़ता है। अदरवाइज जो कुछ आज उनके ही परिवार के हैं, अफजल वफजल जो भी ये गिरफ्तार हुए थे, मुख्तार अंसारी, तो परंतु कुछ मर्यादाएं हैं और उसको इतनी मर्यादा भी नहीं रखी।
मुख्तार अंसारी,
और वो अशोक गहलोत ने उससे पहले मर्यादा नहीं रखी, वो अपने गृह ज़िले में नहीं जा सकते। उनको केवल जाट नेता के तौर पे आ रहे हैं जी और मेरे वोट खराब कर देंगे। कौन से वोट खराब हो गया? झुंझुनू, सीकर और चूरू में जाट बहुल एरिया है तो वहाँ तो बीजेपी कोई परफॉर्म इस बार भी नहीं कर पाई, राज्य में बेशक आ गई। इसलिए अभी जातिवाद से लोगों को ऊपर उठना पड़ेगा। कुछ जो जातियाँ घनघोर जातिवादी हैं वो हमको सेकुलरिज्म का पार्ट इस देश में सिखाती हैं। तो मैं समझता हूँ इनका सबका समय खत्म हो चुका है। ये देश बहुत आगे की सोच रहा है, इस देश का युवा बहुत आगे की सोच रहा है। कल मैं देख रहा था हैकाथॉन में बारह हजार देश का टैलेंट अलग अलग स्थान पर 231 प्रॉब्लम को देश की जो उनको दी गई उनको सॉल्व करने के लिए लगा हुआ है और मोदी जी उनको एड्रेस कर रहे हैं और खुल के बातचीत हो रही है। और मोदी क्या कह रहा है, आप लोग मेहनत करेंगे, मैं भी सीख रहा हूँ आपसे। तो सीखने की प्रवृत्ति, जोड़ने की प्रवृत्ति, पूरे विश्व के अंदर हम जोड़ने की बात कर रहे हैं, ये लोग अभी जाति में फंसे हुए हैं। इसलिए आज की तारीख में देश की सोचें, राष्ट्र प्रथम सबका ध्येय होना चाहिए। ये जो कुछ हुआ, सौ से ज़्यादा सस्पेंड हो गए और देश में पहली बार अठारह सौ सत्तावन के बाद के जो कानून हम ढो रहे थे, उनमें से तीन कानून आज शाम तक नए सिरे से नए कानून बनकर पास हो जाएंगे। एक बहुत बड़ा क्रांतिकारी परिवर्तन आएगा और और आगे सारे ही बदलने हैं, क्योंकि अभी तक तो हम उस मानसिकता से निकले ही नहीं थे जो हमारे ऊपर गुलामी की मानसिकता को ढो रहे हैं।
बदलाव आ रहा है, इस पर भी विस्तार से हम जी बिल्कुल
मैं आज भी एक यूट्यूब देख रहा था, अभी वीटी लिखते हैं ना जहाज़ के ऊपर, विक्टोरिया टेरिटरी, बताओ वीटी आज भी जहाज़ों पे लिखा है।
हाँ, उसके ऊपर भी चर्चा करेंगे आपसे प्रधानमंत्री जी,
तो मैं इस देश के अंदर परिवर्तन होने चाहिए थे सैंतालीस में, हो रहे हैं दो हज़ार तेईस चौबीस में, और अब दो हज़ार सैंतालीस तक तो कम से कम सौ साल में हम गुलामी की मानसिकता से बाहर निकलें और अपने ऊपर गर्व कर सकें, ऐसा भारत का निर्माण हो रहा है, हमारे सामने हो रहा है।
बाहर निकल जाए।
हम उसमें प्रत्यक्ष दर्श दृश्य भी हैं और उसमें शामिल भी हैं और करने में सहायक भी हैं, इसका हमें गर्व है।
बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। डॉक्टर नंदकिशोर गर्ग, उनका ये कहना है कि जिस प्रकार से संसद में चल रहा है ड्रामा जिसको कह सकते हैं, सांसदों को सस्पेंड करना पड़ा, सौ सांसदों को उपराष्ट्रपति का मिमिक्री करते हुए एक वीडियो वायरल हो रहा है, साथ में मल्लिकार्जुन खड़गे का नाम प्रधानमंत्री के तौर पर विपक्ष ने उठाया है। इन सब बातों को ज़्यादा गंभीरता से लेने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि विपक्ष अपने अस्तित्व की लड़ाई लड़ रहा है। और कई मुद्दे और उठाए जिन पर हम चर्चा करेंगे अपने अगले एपिसोड में। तब तक के लिए इजाज़त, नमस्कार।